दोस्तों, यदि dark mode की बात किया जाए तो snapchat में भी ये फीचर है कि हम इसे dark mode में यूज कर सकें, बट कैसे करेंगे, क्योंकि इसकी जो सेटिंग है थोड़ी सी अंदर है, वो फ्रंट में नहीं दिखती है। तो कैसे dark mode को हम इनेबल करेंगे, यही आज की इस वीडियो हम लोग सीखेंगे और बात भी इसी के बारे में करेंगे। तो बिना किसी देरी के इस वीडियो को कर लेते हैं शुरू। तो हेलो एंड welcome दोस्तों, आप देख रहे हैं androidjunction यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है रूपेश। दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो और सीख लेते हैं ना दोस्तों फिर कैसे कैसे क्या करना है। तो दोस्तों यहाँ पे हम आ चुके हैं लाइव स्क्रीन पर। आइए यहाँ पे snapchat में dark mode का पूरा सेटिंग हम समझेंगे, कैसे कैसे यहाँ पे हमें dark mode enable करना है snapchat एप्लीकेशन में। तो सबसे पहले हमें अपनी snapchat ऐप को ही ओपन कर लेना है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं। और जैसे यहाँ पे हम आ जाते हैं तो कोने पर हमारी प्रोफाइल वाली ऑप्शन आती है, प्रोफाइल के ऑप्शन पे जाते हैं, बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। वापस यहाँ पे सेटिंग का एक आइकन होता है, हम सेटिंग के आइकन पे जाते हैं और यहाँ पे ऐप अपीयरेंस के नाम से लोग कहते हैं ऑप्शन है। तो यहाँ पे हम बहुत सारा ढूंढने का प्रयास किया तो यहाँ पे ऐप अपीयरेंस नाम से कोई ऑप्शन नहीं देखने को मिला। तो मैं यहाँ पे हेल्प वाले सेक्शन में चलता हूँ और यहाँ से मैं ट्राई करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं अब बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पर भी दिए गए हैं। तो हम हेल्प वाले सेक्शन में चल के इन लोगों से हेल्प लिया जाएगा। तो I need help पर चलते हैं और यहाँ पर I need help पे जाने के बाद हम यहाँ से अपनी प्रॉब्लम को इनके साथ साझा कर रहे हैं। तो यहाँ से what can we help you पे हम टैप करेंगे और यहाँ पे हम सर्च करेंगे dark mode, डाल के सर्च किया। इनका सजेस्ट सजेस्टेड आ रहा है how to enable dark mode on Snapchat, इसी पे हम क्लिक कर देंगे। तो ये बता रहे हैं you can change the appearance of your Snapchat app by enabling dark mode. तो यहाँ पे बता रहे हैं dark mode on iOS। तो if you are मतलब आप आईफोन यूजर हैं तो यह कह रहे हैं प्रोफाइल में जाइए, ओपन सेटिंग करिए, ऐप अपीयरेंस में जाइए, ऑलवेज डार्क पे क्लिक कर दीजिए, हो जाएगा। अब नीचे देखिए, please note dark mode is currently only available for Snapchat on iOS, मतलब iOS version पे ही है। Dark mode mode on Android, dark mode is not available on Android. तो बहुत सारे यूट्यूब पे लोग आपको बेवकूफ़ बनाते हैं, आईफोन में करके दिखा देते हैं और कहते हैं कि dark mode enable हो गया। तो ऑफिशियली दोस्तों लॉन्चिंग नहीं है, हकीकत जानकारी मैं आपको देना चाहूँगा। तो इसे आप कैसे इनेबल कर पाएंगे, तो दोस्तों देखिए यहाँ पे मतलब यहाँ पे ऐप में नहीं है, मैं कोई थर्ड पार्टी ऐप भी नहीं डाउनलोड करने को कहूँगा। आजकल जो फ़ोन आ रहे हैं वहाँ पर आपको सेटिंग में जाना है और एक छोटा सा ट्रिक बताते हो सकता है आपका कार्य हो जाए। तो आप अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में जाइएगा, सेटिंग में जाने के बाद सर्च में यहाँ पे सर्च करिएगा D A R K dark, तुरंत यहाँ पे dark mode आएगा, इस पर क्लिक करिएगा और dark mode पे इनेबल कर दीजिएगा। और उसके बाद आप बैक आके जैसे snapchat ऐप में आ जाएंगे तो यहाँ पे आपको dark mode ही देखने को मिलेगा। थोड़ा सा मैं बैक आके बिल्कुल शुरू से दिखाना चाहूँगा, ठीक है। और यहाँ पे मैंने dark mode लगा के अप्लाई भी कर दिया, देख सकते हैं। अब यहाँ से मैं बैक आ जाता हूँ, ठीक ना। अब देखिए मैं snapchat को ओपन करता हूँ, हो सकता है वर्क करे या नहीं भी कर सकता है। तो देख सकते हैं कर रहा है थोड़ा थोड़ा, ठीक ना। तो इस तरह से, और प्रॉपर नहीं कर रहा बट थोड़ा बहुत कर रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे ऑफिशियली लॉन्चिंग नहीं है, जैसे ही कुछ होता है तो अपडेट मैं आपको ज़रूर दूंगा यदि अपडेट आती है तो। हम मिलेंगे किसी और नई वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए मेरे प्यारे मित्रों आप लोग अपना अच्छे से ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों।